पूरे विश्व में भारतीय आध्यात्म की ध्वज पताका फहरा रहे बागेश्वर धाम सरकार पच्चीस मार्च से पनागर में श्रीमद् भागवत कथा करेंगे। कथा में शामिल होने के लिए देश भर से भक्तों की भीड़ आ रही है। जहां कथा के पूर्व शुक्रवार को विशाल कलश शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें हजारों की संख्या में श्रद्धालु शामिल थे। बताया जा रहा है कि शोभा यात्रा में करीब पैंतीस हजार कलश यात्री सम्मिलित हुए। इस भव्य कथा का आयोजन विधायक सुशील तिवारी इंदु द्वारा किया गया है। भागवत कथा की शोभा यात्रा को लेकर क्षेत्रवासियों में गजब का उत्साह था। देवरी के सिद्ध हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना के बाद कलश यात्रा का श्री गणेश हुआ। कलश यात्रा के मार्ग को भगवा ध्वज से सजाया गया था और शोभा यात्रा में शामिल सभी माताएं बहनें पीताम्बरी वस्त्र में थीं, जहां सभी महिलाएं कलश को सिर पर रख मंगल गीत गाते हुए कथा स्थल तक पहुंची। इस दौरान क्षेत्रवासियों ने अपने घरों से भक्तों पर पुष्प वर्षा की। यात्रा मार्ग पर कई स्वागत मंच बनाए गए थे। सभी मंचों पर भजन कीर्तन के साथ शोभा यात्रा का स्वागत किया गया। बताया जा रहा है कि यात्रा महाकौशल की सबसे बड़ी और भव्य शोभा यात्रा थी। वहीं अब पनागर में ये कथा पच्चीस मार्च से इकतीस मार्च तक हर दिन शाम चार बजे से रात्रि आठ बजे तक होगी, जहां कथा व्यास धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री द्वारा संगीतमय भागवत कथा सुनाई जाएगी। जहां महाराज द्वारा सत्ताईस और अट्ठाईस मार्च को दिव्य दरबार भी लगाया जाएगा, जिसमें महाराज भक्तों की समस्या का निदान करेंगे।